मोबाइल में बीना नमबर सेव कि ये WhatsApp पर भेजना चाहते है मैसेज तो ये तरीका जरूर अपनाईएगा WhatsApp पर बीना किसी नमबर को सेव करके मैसेज भेजने का ये तरीका Android और iOS दोनों के लिए काम करता है इसके लिए आपको बस अपने फोन का ब्राउजर ओपन कर लेना है इसके बाद आपको URL में टाइप करना है जिसको आप मैसेज भेजना चाहते है उसका फोन नमर कंट्री कोट के साथ देना जैसे अगर आपको भारत के किसी व्यक्ति को WhatsApp करना है तो आपको 911 के बाद उसका मोबाइल नमबर देना हो उसके बाद आपको कोई भी website खोल लेनी है उसके बाद अवलिक के पहले वाले जो सब्द है उसको हटा देना है और यह जो है HWTP उसके आगे S लगा हूँ है उसको भी हटा देना है तो अवलिक के बाद वा.me अवलिक उसके बाद country code उसके बाद mobile नमबर लिख देना है उसके बाद आपको इंटर करके क्लिक कर देना है तब आपके सामने एक page उपन हो जाएगा यहां पर आपने जो नमबर दिया था उसको मैसेज भिजने का उप्सन आएगा इस पर क्लिक कर देए क्लिक करने के वाट्सप ओपन हो जाएगा और इसमें उस अंजान नमबर का चैट बॉक्स ओपन हो जाएगा फिर आप असानी से उस प्यक्ति को मैसेज कर सकते हैं यह ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना मत अब लिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो